सबसे ताकतवर जुडिशरी है पूरी दुनिया में, लेकिन सबसे ताकतवर जुडिशरी, अभी आपने NUPURSHARMA की बात की तो अर्नब गोस्वामी को रिलीफ मिलता है, तुरंत रिलीफ मिलता है, लेकिन दूसरे लोगों को रिलीफ नहीं मिलता है। ये बराबरी का जो सरकार जो चाहती है जुडिशरी से निकलवा लेती है।
बिना जाति के जुडिशरी में फैसले नहीं होते रहे और इस पर एक दो नहीं कई रिसर्च हो चुके हैं।
कि ये गोदी MEDIA वाला सब हम्म, सरकार का जो एजेंट है, ये सब हर समय दो मौलवी या दो पंडित लाता है। हाँ, समझ गए मेरी बात? चार पंडित होगा, चार राइट विंगर और दो इधर से लाएगा, सबको तीन तीन दो दो हजार रुपया देता है हर शो में। हम्म, और पूरा देश की हर समस्या को छोड़कर सीधे सीधे हिंदू मुसलमान और मस्जिद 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 करवाता है। भाई इस देश में
कि ये जो आरएसएस है वो संविधान विरोधी है। BJP की सरकार कहाँ से आई है? वो भी तो आरएसएस से ही है ना।
क्या इस देश में सुप्रीम कोर्ट की विश्वसनीयता खतरे में है? क्या सुप्रीम कोर्ट सरकार से कंट्रोल हो रही है या सुप्रीम कोर्ट पर सरकार का दबाव है? और क्या खासकर सुप्रीम कोर्ट और तमाम न्यायालय और पुलिस व्यवस्था इस देश में जो एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लोग हैं और खासकर वो लोग जो इस देश के संविधान के लिए, इस देश को मजबूत बनाने के लिए लड़ रहे हैं और सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, चाहे वो प्रोफेसर हो, चाहे वो पत्रकार हो, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे वो, अ, सरकारी अधिकारी हो, सब पर नकेल कसा जा रहा है। तो हम किस तरफ जा रहे हैं? मेरे साथ एक खास पैनल है, इसमें पत्रकार भी हैं, प्रोफेसर भी हैं, सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। दिलीप मंडल को लेकर अभी बात शुरू हुई है, उन पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कोशिश की गई थी। जिस शख्स ने ये पिटीशन भेजा था के के वेणुगोपाल को, जो, अ, अ, पर सरकार के सबसे बड़े वकील हैं, वो तिवारी जी हैं। इससे पहले प्रोफेसर रतन लाल की गिरफ्तारी हो गई थी, इससे पहले जुबैर की गिरफ्तारी हुई। तो क्या, अ, लगभग, अ, मान लिया जाए कि इमरजेंसी से भी बुरे हालात हैं या फिर इसकी कुछ और मायने हैं? प्रशांत हैं, सीनियर पत्रकार हैं। प्रशांत, कैसे देखते हैं आप इस पूरे घटनाक्रम को जो पिछले कुछ दिनों से चल रहा है?
देखिए, आपने इमरजेंसी की बात की है, मैं वहीं से बात शुरू करता हूँ। इमरजेंसी में एक बहुत महत्वपूर्ण केस सुप्रीम कोर्ट के सामने गया, हैबियस कॉर्पस का केस, जबलपुर एडीएम जबलपुर का केस। और हमारे अब मौजूदा बेंच में अभी जज साहब हैं चंद्रचूड़, उनके पिताजी भी वहाँ पे एक bench, Y V Chandrachud, justice Y V Chandrachud, आ, उस बेंच का हिस्सा थे, जिसने सरकार के सामने घुटने टेक दिए थे।
अच्छा, इनके पिताजी भी जज थे।
उसमें एक जस्टिस एच आर खन्ना थे जिनका डिसेंटिंग जजमेंट था।
अच्छा, ये चंद्रचूड़ साहब जिनके पिताजी थे, इन्होंने, अ, बना घुटना टेक दिया था।
हाँ, और वो, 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 वो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में एक काला अध्याय है।
और लेकिन बावजूद उसके आप देखिए कम से कम 10 उच्च न्यायालयों ने, 10 हाई कोर्ट्स ने मीसा में उस वक्त गिरफ्तार हुए लोगों को जमानतें दी थी।
नहीं, अभी के हालात क्या लग रहा है? अब तो चार जज आए थे सुप्रीम कोर्ट के।
तो मैं वही कह रहा हूँ, मैं वही कह रहा हूँ कि अभी जो हालात हैं वो इमरजेंसी से भी बुरे हैं, क्योंकि ऊपर से नीचे तक जुडिशरी जो है वो हिम्मत नहीं जुटा पा रही है संविधान को लागू करने के लिए।
संविधान को लागू करना है या कोई जानबूझकर उन लोगों को गिरफ्तारी हो रही है जो सरकार से डिसेंट रख रहे हैं?
संविधान को तो लागू करना सुप्रीम कोर्ट को।
हाँ।
सुप्रीम कोर्ट को इतनी दुनिया की सबसे ताकतवर जुडिशरी है हमारी,
तो NUPURSHARMA के लिए तो संविधान लागू है, उसको तो सारी रियायतें मिल रही है।
दुनिया की दुनिया की कोई भी जुडिशरी अपने आप को अपॉइंट नहीं करती है। ये कॉलेजियम सिस्टम अनोखा है, हमारे देश का है और सबसे ताकतवर जुडिशरी है पूरी दुनिया में। लेकिन सबसे ताकतवर जुडिशरी, अभी आपने NUPURSHARMA की बात की तो अर्नब गोस्वामी को रिलीफ मिलता है, तुरंत रिलीफ मिलता है, लेकिन दूसरे लोगों को रिलीफ नहीं मिलता है। ये बराबरी का जो
तो जाति देख के काम हो रहा है या पार्टी देख के काम हो रहा है या दोनों देखा जा रहा है?
मैं तो जो देखता हूँ कि तुषार मेहता कोर्ट में जो कहते हैं वो आदेश में परिवर्तित हो जाता है,
नहीं, आप मेरा सवाल नहीं था, आप कह रहे हैं सरकार के दबाव में है जुडिशियरी।
दिखाई दे रहा है। सरकार जो चाहती है जुडिशरी से निकलवा लेती है।
आप क्या कहेंगे? आप तो पत्रकार हैं, डर लग रहा है बोलने में या बोलेंगे?
क्या नहीं
कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी मामला है।
नहीं नहीं, किसका किसका डर
जुडिशियरी दबाव में है सरकार के या जुडिशियरी जाति देख के फैसला दे रही है? जाति और पार्टी दोनों।
नहीं। देखिए, एक तो बात है कि जुडिशरी जो जब भी जुडिशरी का जो रोल रहा है, जब भी रहा है, जैसे इमरजेंसी की बात जब कर रहे थे तो इमरजेंसी में भी दो तरह के जजेज दिखाई दिए। एक वो जज थे जो कि घुटने टेक रहे थे और दूसरे जज, खास तौर से हाई कोर्ट के जज, वो बहुत हिम्मत के साथ संविधान के प्रावधानों को, जिसके लिए उनको नियुक्त किया गया है, उसको लागू करने की बात कर रहे थे। आज भी हालात मुझे लगता है वही है।
नहीं, तो आज फर्क है। उस समय सवर्ण समाज लड़ रहा था, उस समय लोही, आपको बता दीजिए, ये नेता थे, जयप्रकाश नारायण नेता थे, राजेंद्र वो राजनारायण जी लड़ रहे थे, सवर्ण समाज लड़ रहा था, सवर्ण समाज से इंदिरा गांधी का विपक्ष में था, आरएसएस उस आंदोलन में शामिल थी, तो जज बटे हुए थे। आज के डेट में सवर्ण समाज, जिसकी जुडिशियरी, MEDIA, ब्यूरोक्रेसी में एक मुफ्त भागीदारी है, उसके खिलाफ पूरा बहुजन समाज लड़ रहा है, जो ऑपरेस सोसाइटी के लोग हैं, S C, S T, OBC, minority. आज सवर्ण समाज को कोई दिक्कत नहीं है, उस समय सवर्ण समाज को दिक्कत था, तो आज जो फैसले आ रहे हैं उसमें जाति देखी जा रही है या पार्टी देखी जा रही है?
भाई जुडिशरी में जाति आज क्या देखी जा रही है? देखी जाती रही है, बिना जाति के जुडिशरी में फैसले नहीं होते रहे और इस पर एक दो नहीं कई रिसर्च हो चुके हैं, कई रिसर्च हैं इस पर। आप जितने भी नरसंहार हुए हैं, जितने भी नरसंहार हुए हैं उसके जजमेंट जितने भी आए हैं उसकी स्क्रूटनी हुई है, बाकायदा इस पर स्टडी हुई है कि किस तरह से जातीय पूर्वाग्रह काम करते हैं फैसलों के साथ।
प्रशांत, आप कैसे देखते हैं?
जी बच्चा
आप ब्राह्मण समाज से, आपको लगता है कि हम लोग जो सवाल उठा रहे हैं जाति का, वो मैटर करता है?
नहीं, मैं किसी समाज से नहीं हूँ, मैं भारत के समाज से हूँ और भारत के संविधान को मानने वाला नागरिक हूँ। बाकी एक रुझान बिल्कुल दिखाई देता है। आप संख्या के हिसाब से देख लीजिए कितना रिप्रेजेंटेशन किसका है, वो, वो जुडिशरी में आपको नहीं दिखाई देगा।
मैं एक फाइनल कमेंट के साथ लास्ट में आऊँगा। अनिल चमरिया वही शख्स है, जब हम लोग कॉलेज में थे हम लोग को बिगाड़ने में इनका योगदान है। इन्होंने सर्वे किया था कि MEDIA MEDIA हाउसेस में, अखबार हो या टेलीविजन में, वहाँ S C S T OBC के संपादक ही नहीं है। और हम लोग के डर में, जेहन में जेहन में डर बैठ गया कि अब तो नौकरी नहीं मिलेगी। उस समय मैं आईएमसी में था। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र यादव का एक बुक आया, खबरिया चैनलों की खबर, उसने और डर बढ़ा दिया। अब तो साक्षात दर्शन कर रहे हैं साहब, अब तो खुद भुक्तभोगी हैं। आपको तो लेकिन जुडिशियरी में जस्टिस मिला, आप तो पहले ही दिन आपको जमानत
मैंने कोई अपराध ही नहीं किया तो, तो अजीब हाल है, कौन सा अपराध मैंने किया? मेरे कुछ लिखने बोलने से देश में दंगे भड़के, तनाव कहाँ भड़का? क्वांटम कैसे क्वांटिफाई करेंगे? कौन से एविडेंस हैं? मैंने इतिहास, एक मिनट, इतिहास के छात्र और शिक्षक होने के नाते हमने कोई राय रखी थी अपनी।
नहीं, लेकिन जुबैर वाली हालत तो नहीं हुई ना।
इस देश का इतिहास, इसके स्मारक, इसके मूर्ति, इसके पुरातत्व संबंधी जितने चीज़ हैं, ये स्टूडियो में बैठ के पंडित और मुल्ला तय नहीं करेगा। मेरी बात समझ रहे हैं आप? वो प्रोफेशनल लोग करेंगे। आप पत्रकार हैं तो डॉक्टर आके सीधे पत्रकार बना तो गड़बड़ हो जाएगा। पत्रकार को प्रोफेशनली पत्रकार का काम करना चाहिए। इसलिए ये सवाल तो ये फंडामेंटल क्वेश्चन उठाना है कि ये गोदी MEDIA वाला सब, हाँ, सरकार का जो एजेंट है, ये सब हर समय दो मौलवी या दो पंडित लाता है। हाँ, समझ गया मेरी बात? चार पंडित होगा, चार राइट विंगर और दो इधर से लाएगा, सबको तीन तीन दो दो हजार रुपया देता है हर शो में। हम्म, और पूरा देश की हर समस्या को छोड़कर सीधे सीधे हिंदू मुसलमान और मस्जिद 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 करवाता है। भाई इस देश में बुद्ध विहार भी है, कहाँ गए बुद्ध विहार? सवाल तो उठेंगे। तो इसलिए मैं तो दावे के साथ कह रहा हूँ कि इतिहास के छात्र होने के नाते अब मैंने अपने ओपिनियन दिया है, तो इसलिए मैंने कोई अपराध नहीं किया। बाकी तो मैटर सब जुडिस है, जो होगा देखा जाएगा।
नहीं, अपराध नहीं किया आपने, लेकिन आप हिंदू हैं तो थोड़ी रियायत हुई आपके साथ। और जो जुबैर मुसलमान था उसको छह छह एफ I R लाद दिए गए और उसको घुमाया जा रहा था, घनचक्कर बना दिया गया था। तो यहाँ भी लग रहा है कि अब मुसलमान ज्यादा खतरे में है रादर देन शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी वोट के लिहाज से।
नहीं, उसमें देखिए अविनाश दास को भी गिरफ्तार किया है परसों, आज बेल मिल गया उनको। अविनाश दास तो दलित नहीं है और तो भी तो सवर्ण है। हम्म, तो आप जो सवाल उधर पूछ रहे थे कि पार्टी और जाति, बोले दोनों देखा जा रहा है। अगर ब्राह्मण कोई
हम्म
नहीं नहीं।
एंटी राइट होगा,
हम्म।
हम्म आते हैं आते हैं।
एंटी राइट होगा, अगर इनके इनके राजनीति से अगर सहमति नहीं रखता होगा तो ब्राह्मण ही क्यों ना हो, जेल जाएगा।
वो जाएगा जेल।
अविनाश दास तो एग्जाम्पल है, सामने दिख गया ना, और बहुत सारे लोग हैं।
मतलब जो ब्राह्मण सवर्ण ही है और संविधान के साथ वो भी अगर आएगा तो वो भी जेल जाएगा।
हाँ एकदम,
जाएगा जाएगा, क्यों नहीं जाएगा, क्यों
है?
हाँ हाँ,
नहीं जाएगा? जाएगा ही।
लेकिन MEDIA पर बहुत बड़ा सवाल उठा रहे हैं कि सब है?
देखो यार, एक बात समझिए, एक बात, नहीं नहीं, एक बात समझिए, एक बात समझिए।
MEDIA की पूरी विश्वसनीयता खतरे में हाँ।
संविधान का इस्तेमाल आप हमें मारने के लिए कर रहे हैं कि संविधान का इस्तेमाल इस देश को, इस समाज को बनाने के लिए कर रहे हैं। अभी संविधान उनके हाथ में है, उनके चंगुल में है, जो कि इस समाज में आंतरिक संघर्ष को यानी आपसी लड़ाई को, कलह को बढ़ाना चाहते हैं।
प्रशांत, क्या मेरा सवाल गलत है?
उनके हाथ
सवर्ण समाज भी अगर सरकार से सवाल पूछेगा तो वो भी जेल में जाएगा।
बिल्कुल, जो भी इस संविधान की बात करेगा, देखिए एक बात समझ लीजिए कि ये जो आरएसएस है, जो ये जो पूरा तंत्र है आरएसएस के उसमें बना हुआ, ढांचे पर बना हुआ, वो संविधान विरोधी है।
हम्म।
वो इस
आरएसएस कहता है हम राष्ट्रवादी पार्टी है, हमारा राष्ट्र निर्माण है,
उनके कहने से, उनके कहने से कुछ नहीं होता। देखिए अदालत, अदालत, अदालत में कौन सा अपराधी है जो कहता है कि हमने अपराध किया है?
सबसे ज्यादा भारत माता की जय बोलते हैं।
कोई, कोई ये नहीं मानता।
तो सरकार, आप आरएसएस क्यों ला रहे हैं? सरकार तो BJP की है,
हाँ, तो BJP की भी सरकार जो है वो भी BJP, BJP की सरकार कहाँ से आई है? वो भी तो आरएसएस से ही है ना। तो भारत के संविधान के प्रति इनकी आस्था नहीं है, बिल्कुल नहीं है,
आरएसएस की, और आरएसएस BJP को चला रही है, तो मोहन भागवत सीधे प्रधानमंत्री बन जाते हैं।
बिल्कुल नहीं। ये तो देखिए प्रधानमंत्री कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा तो उनकी आपस की
ये ऐसा इसका
नहीं नहीं नहीं, वैचारिक जो लड़ाई देखिए, विचारधारा का विचारधारा का विचारधारा की जो लोग लड़ाई लड़ते हैं
अंडरस्टैंडिंग है।
हाँ हाँ
उनके लिए प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति वो बहुत ही छोटा ओहदा होता है।
हम्म
जी।
जो देखिए, आप शादी में जाइए, शादी में कल मुझसे, मैं कल एक जगह ऐसे ही तीस चालीस लोग खड़े थे तो एक सवाल कर रहे थे कि आपका क्या उससे नुकसान होगा। हमने कहा देखिए ऐसा है, ये बहुत छोटी सोच है। शादी में सात वचन लिए जाते हैं, उसमें एक वचन ये लिया जाता है, जो ब्राह्मण वचन लेता है वो ये वचन लेता है कि आप जीवन भर दान करेंगे। अब जो वचन ले रहा है, वो जो वचन ले रहा है, सुनिए सुनिए, जो वचन ले रहा है उसको दान नहीं मिलने वाला है।
ये भी है, ये भी है,
आप समझिए इस बात को।
लेकिन वो अपने सोसाइटी, अप,
आने वाली पीढ़ी
नहीं, वो अपनी, अरे भाई सुनिए पूरी बात, वो अपनी पूरी विचारधारा, आइडियोलॉजी के प्रति इतना कमिटेड है, उसको जिंदा रखना है, न केवल जिंदा रखना है बल्कि उसको, उसको मजबूत बनाए रखना है।
अपने फैटर्निटी के लिए। आइए हम सुधा जी अभी आने वाले हैं।
तो वो एक कमिटमेंट लेता है। आप सातों वचनों को केवल ध्यान से सुन लीजिए, तो कितनी दूरदृष्टि से सोच के वो सातों वचन लेता है। आपने कभी गौर नहीं किया होगा, हल्के में ले लिया होगा, नहीं।
आप ये समझिए, आइडियोलॉजी में जो जीता है ना, आइडियोलॉजी को जो चाहता है कि उसका शासन कंट्रोल होता है ना, वो रिमोट है, वो जो विचारधारा है वो एक तरह से रिमोट है, उससे कंट्रोल होता है। प्रधानमंत्री क्या है? प्रधानमंत्री तो आगे पैर छुएंगे आपके।
मुखौटा है प्रधानमंत्री।
नहीं नहीं, हम कह रहे हैं प्रधानमंत्री उनके सामने, ऐसे लोगों के सामने जैसे डॉक्टर अंबेडकर हैं, डॉक्टर अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर के सामने किसी भी प्रधानमंत्री का क्या कद हो सकता है, आज आप बताइए आप। इसलिए कि वो आइडियोलॉजी में जी रहे हैं, एक आइडियोलॉजी का निर्माण कर रहे हैं वो। आज जितना उनके प्रशंसक देश में है, किसी भी नेता का मैं दावा करता हूं, किसी भी नेता का एक भी, एक भी नेता का उतना प्रशंसक नहीं होगा जितना अकेले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का आज भारत में कंस्ट्रक्टिव है डॉक्टर अंबेडकर।
वो कंस्ट्रक्टिव है, डिस्ट्रक्टिव है? तो आरएसएस डिस्ट्रक्टिव है?
नहीं, आप, मैं तो कह ही रहा हूं कि दो तरह, दो रास्ते हैं, संविधान का इस्तेमाल डिस्ट्रक्टिव तरीके से करना, उसको आंतरिक कलह के लिए करना, और कंस्ट्रक्टिव की तरह। बहुत
आपकी क्या राय है प्रोफेसर साहब, क्या आरएसएस संविधान विरोधी है?
एक मिनट, पहले ऑब्जेक्टिव की तरह जो ना, ये बाबू का एग्जाम नहीं हो रहा, ऑब्जेक्टिव सवाल मत पूछो, एक सवाल पूछो, बात कहने दो। आपने पहले बात की इमरजेंसी की, अभी बात कर रहे हैं वो प्रधानमंत्री, वो देखिए ऐसा है, भारत के इतिहास के समाज के बारीकियों को समझिए। पावर एक होता है और एक होता है अथॉरिटी, ठीक है। जब तक हम तुम कितने बड़े राजा क्यों ना हो, जब तक हम राज तिलक नहीं करेंगे, राजसूय यज्ञ नहीं होगा, तब तक तुम राजा नहीं माने जाओगे।
हाँ,
ये अथॉरिटी है वहां पे। एक, एक मिनट, ये क्लैरिटी के लिए कह रहा हूँ भाई। इंदिरा गांधी बहुत ही मजबूत लीडर थी, उसने कह के इमरजेंसी लागू किया, कह के, डिक्लेयर करके। आप एग्री हो डिसएग्री हो, ये समीक्षा अलग की बात है, लेकिन उसके साथ साथ जो है नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक चल रहा था। पहले दोनों का डिफरेंस को समझिए, शेड्यूल CAST के लिए, ट्राइब के लिए स्पेशल प्रीवी पर्स खत्म किया, स्पेशल कंपोनेंट प्लान ला रही थी।
प्रीवी पर्स, प्रीवी पर्स का खत्म हुआ।
ये डरपोक सरकार है, इसलिए कह रहा हूं कि बगैर घोषणा किए वो चुपके से पीछे की गली से ला रहा है। हम्म, वो अशोक चिन्ह बदल रहा है, सब जब जहाज बेच रहा है, रेल बेच, डरपोक सरकार है। बताइए कि ये संविधान के पक्ष में, इस देश के बहुजन समाज के पक्ष में कौन सा ऐसा एक काम किया है, जरा ये मुझे बता दीजिए। इंदिरा गांधी से आप डिसएग्री कीजिए, लेकिन ये तो कह सकते हैं पूरे बैंक को नेशनलाइज करके पूरे देश के जितने लोग हमारे साहूकार, एक मिनट, साहूकार के चंगुल में थे, ग्रामीण बैंक बना बना के बहुत लोगों को चंगुल से निकाला ना शाखा, तो ये कोई कल्पना है, कोई तुलना है?
तो क्या आप कह रहे हैं जो हाँ
इसलिए देखिए दूसरी बात, दूसरी बात अब आप कंप्लीट करने दीजिए।
नहीं, मैं तुलना नहीं कर रहा था।
हम न्यायपालिका को सब जानते हैं, जैसी सरकारें होती हैं न्यायपालिका का चरित्र वैसा ही होता है। पहली बात समझ लीजिए, दुनिया भर में होता है, भारत में ज़्यादा स्पष्ट है, ज़्यादा स्पष्ट है।
भारत की, भारत की।
लेकिन हमारी पहली प्राथमिकता क्या होगी?
दो बार तीन बार यही सरकार झुकी है ना, वो हमसे वोट लेकर सरकार बना रहा है। सरकार का नकेल जनता जैसे कॉलर पकड़ लेगी ना तो न्यायपालिका भी ठीक हो जाएगी। इसलिए ज़्यादा जो दो अप्रैल का तो आपने आंदोलन देखा ही, पाँच मार्च का मार्च का भी आपने देखा ही, किसान आंदोलन आपने देखा ही। जिस दिन संविधान के हिसाब से जनता आएगी सड़क पे इनका कॉलर पकड़ लेगी ना कि चलो अब कानून बनाओ।
ये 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 मैं मेरा सवाल वहीं में आऊँगा। ये एकदम सिंप्लीफिकेशन लग रहा है मुझे। अमेरिका में भी कॉन्स्टिट्यूशन है और संविधान है और जजेस हैं, डाइवर्सिटी भी है। आपको लगता है कि MAYAWATI प्रधानमंत्री होगी, यहाँ तक कि मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने कंट्रोल कर लिया जुडिशियरी को, उनके खिलाफ सबसे ज्यादा इंस्टीट्यूशन से आवाजें आई, सीएजी ने उनके खिलाफ बोला।
मैंने मैंने मे, मेरी बात आपने सुना नहीं ठीक से। मैंने कहा जैसा राज सत्ता होता है अमूमन वैसा ही चरित्र होता है इंस्टीट्यूशंस का। अगर आपके अंबेडकर का लाइन याद कीजिए, ये कोई भी संविधान अच्छा या बुरा नहीं होता है, ये लागू करने वाले लोगों की प्रकृति के ऊपर निर्भर करता है। भारत में डेमोक्रेसी कभी नहीं रहा है, यहाँ पे जाति व्यवस्था ही रहा है, वही डेमोक्रेसी है इनका। यूरोप में एक साइंटिफिक रेवोल्यूशन हुआ, कमर्शियल रेवोल्यूशन हुआ, धीरे धीरे संघर्ष करके एक समाज एक डेमोक्रेटिक वैल्यूज एस्टैब्लिश किया। वो क्लास लेस है, क्लास बेस्ड वो छोड़ दीजिए, लेकिन मिनिमम बेसिक जो ह्यूमन राइट्स है उसकी कदर करता है, इसलिए डाइवर्सिटी को भी फॉलो।
मतलब जुडिशियरी में जातिवाद सबसे प्रबल है।
अरे यहाँ का अपर कास्ट वो कहता है कि मेरा एक आंख फूटा तो फूटा, उसका दोनों shambhu का दोनों फूटना चाहिए। प्रोफेसर अभी डेढ़ लाख का तनख्वाह ले रहा है, हम बोले गाजियाबाद में प्राइवेट कॉलेज में तीस हज़ार रुपये पंद्रह हज़ार रुपये काम कर रहा है प्रोफेसर, जैसे प्राइवेटाइज होगा तो तुम्हारा भी पंद्रह हज़ार रुपये आएगा, तभी ही ही, ही कर रहा है। किस्त कैसे चुकाएगा? नहीं, तब भी तुम्हारा आंख फूट जाए, हम बल्ले हम भीख मांगे। ये है।
प्रशांत, आप सहमत हैं जुडिशियरी में कास्टिज्म है?
देखिए, कॉलेजियम सिस्टम ही अपने आप में एक ऐसा सिस्टम है जो कि फुल प्रूफ नहीं है, एक बात। दूसरी बात कि देखिए, हमारी डेमोक्रेसी को और आज़ादी को पचहत्तर साल हो गए, सत्तर साल हो गए हमारे संविधान को। अब ज़रूरत है ट्वेंटी फ़र्स्ट सेंचुरी के हिसाब से उसको अपग्रेड करने की। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की बातें नहीं हुई, इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रॉन्ग करने की बातें नहीं हुई, संविधान किस तरीके से लागू हो इसकी बातें नहीं हुई। मैं सिर्फ एक मिसाल आपको दूं, बोलने की आज़ादी, आर्टिकल नाइनटीन वन ए, जिस जिस पर तमाम गिरफ्तारियां हो रही हैं आज की तारीख में, उसकी प्रोटेक्शन में भारत में एक भी कानून नहीं है। और आर्टिकल नाइनटीन टू जो उसका जो उसका प्रतिवाद है, यानी कि किन किन चीज़ों पे आप नहीं बोल सकते, उस पे सत्तर कानून है, सौ कानून है उस पे, लेकिन बोलने की आज़ादी को प्रोटेक्ट करने के लिए एक भी कानून नहीं है।
नहीं बोलना है आपको। अरे तो सब पढ़े लिखे पंडित जी तो जज रहे हैं, तो उन लोगों को सोचना चाहिए।
नहीं, देखिए, वो किसी जाति के उस पर नहीं है, बात है कि संविधान के प्रति आपकी आस्था क्या है, जो प्रियम्बल में लिखा है उसके प्रति आपकी आस्था क्या है। जो
तो मैं यही तो कह रहा हूं प्रशांत जी कि सबसे ज्यादा ब्राह्मण समाज के जजेज हैं AAJTAK, अस्सी तक तो एक भी एस सी एस टी जज नहीं था वहां।
ये ये उनको सोचना चाहिए कि कि इस सिस्टम को कैसे अपग्रेड करें। जैसे मान लीजिए एग्जांपल आपको बताता हूँ, पुलिस रिफॉर्म्स हुए ही नहीं, अब जज साहब भी कहते हैं कि पुलिस ने गिरफ्तारी की, बड़ा गलत काम किया। अरे गलत काम, उसको भाषण आप नहीं दीजिए, उसको जेल भेजिए। जिसने आईपीसी की 220 धारा है उसको जेल भेजने के लिए।
मेरा सवाल है, जुडिशियरी में जातिवाद का जो आरोप लग रहा है, दिलीप मंडल जैसे लोग जो लगा रहे हैं, उससे आप सहमत हैं असहमत हैं?
देखिए, जातिवाद कहीं कहाँ नहीं है जातिवाद, बिल्कुल है।
पत्रकारिता में
अभी आप चर्चा कर रहे थे,
नहीं, वो तो वो वो तो सवर्ण नहीं है ना, ब्राह्मण नहीं है, इसलिए तो बोलेंगे ही।
अभी आप चर्चा, अभी आप, अभी आप अभी आप चर्चा कर रहे, वो, वो बात नहीं है।
जितने गैर ब्राह्मण है वो सब आरोप लगा रहे हैं,
नहीं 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 नहीं, ब्राह्मण और गैर ब्राह्मण की बात नहीं है।
नहीं नहीं, वो बात नहीं है, ब्राह्मण और गैर ब्राह्मण की बात नहीं है। वो तो सर्वे हुआ था, वो सर्वे, वो सर्वे की बात है, स्टडी है।
हाँ, सर्वे की बात है,
और वो स्टडी में
तो स्टडी है।
लेकिन ब्राह्मण समाज नहीं मानता इसको, जो इसका रिप्रेजेंटेशन है MEDIA जुडिशियरी में,
दूसरी, दूसरी बात, सर्वे की छोड़िए, आरटीआई का इंफॉर्मेशन है, आरटीआई का दूरदर्शन का ही था ना, आरटीआई का इंफॉर्मेशन है नब्बे।
हाँ हाँ हाँ, दूरदर्शन का है, लोकसभा टीवी का है।
वो कहते हैं मेरिट से आ रहे हैं हम।
मेरिट तो देखो यार, मेरिट तो खैर, अब मेरिट क्या होता है, मेरिट क्या होता है?
जनेऊ जनेऊ।
और मैं तो मैं तो टीचर रहा हूँ और जर्नलिज्म का टीचर रहा हूँ, अभी भी हूँ। और मैंने तो देखा है कि मेरे तमाम जितने टैलेंटेड छात्र थे जो टेक्नोलॉजी में भी बहुत आगे हैं, लेकिन वो समाज के उस हिस्से से आते थे जो कि नीच कहा जाता है, जो कि छोटी जाति कहा जाता है, और वो नौकरी में नहीं गए, बाहर नहीं गए। उनके पास एक ही चारा था कि वो किसी सरकारी संस्थान में, किसी बैंक में, कहीं जहां आरक्षण की सुविधा है वहां चले जाएं। और वो MEDIA बहुत अच्छे जर्नलिस्ट देश को दे हो सकते थे, लेकिन उनको जगह नहीं मिली। बहुत सारे ऐसे
ओम सुधा के पास आते हैं, दिलीप मंडल के खिलाफ जिस तरह से आया है, आप पर भी ब्राह्मण समाज के लोगों ने कंप्लेन दायर किया था, उनके खिलाफ भी ब्राह्मण है, रतनलाल जी के खिलाफ भी ब्राह्मण और सवर्ण समाज है। क्या लग रहा है, सवर्ण समाज बर्दाश्त करने के मूड में नहीं है S C S T O B C को?
बिल्कुल, अभी तो सीजन चल रहा है ना उनका, और जुडिशियरी का जो चरित्र है वो तो शुरू से ही जातिवादी। हाल के दिनों में इसमें संशोधन बस ये एड ऑन हो गया है, अब यह सेकुल जो है सांप्रदायिक भी हो गया है। जातिवादी तो शुरू से रहा है, अभी देखिए शंभू
हाँ, पहले जातिवादी था, अब सांप्रदायिक हो गया है,
अब सांप्रदायिक भी हो गया है, ऐड हो गया है उसमें। एक एकदम नई बात मैं बता रहा हूँ, अभी छत्तीसगढ़ में लगभग सौ से ज़्यादा जो है आदिवासियों को नक्सली के नाम पे बंद किया गया था भाजपा सरकार में, उसको छोड़ा गया सौ से अधिक। पाँच साल जेल में रह के रख के उनको छोड़ा गया, आप समझ लीजिए, पाँच साल जेल में रख के उनको छोड़ा गया और कोर्ट ने कहा ये निर्दोष हैं, उनकी बैग लेकर आती तस्वीरें। पाँच साल आप सोच सकते हैं कि सौ से अधिक ब्राह्मणों को कभी ऐसा दृश्य इमेजिन भी हम नहीं कर पाते हैं, सौ से अधिक ब्राह्मण जेल से निकल रहे हैं पाँच साल बाद निर्दो, निर्दोष ब्राह्मण सौ से ज्यादा आदिवासी आए चुपके से कहीं कोई बिल्कुल कोई कर, कोई चर्चा नहीं, कोई MEDIA में खबर नहीं।
बवाल कर जाएगा पूरे देश में, दूसरा कश्मीर हो जाता पूरा भारत।
तो शुक्र है कि National Dastak जैसा चैनल है, सोशल MEDIA है, अपने लोग थोड़े अवेयर हुए हैं, उसकी वजह से या हम जैसे लोगों को थोड़ा पता चल पाया। तो जुडिशियरी, जुडिशियरी अपने चरित्र में आदिवासी विरोधी है, पिछड़ा विरोधी है, दलित विरोधी है, अब मुस्लिम विरोधी भी हो गया, आरक्षण विरोधी तो रहा ही।
ठीक कैसे होगा?
ये ठीक नहीं हो सकता है, इनका इलाज कुछ और है। आने वाले समय में हम लोग चाहते तो नहीं है, ये सबसे कुछ नहीं होगा।
जुडिशियल कमीशन?
अब इसका इलाज जो श्रीलंका में हुआ था, संभावना हम चाहते नहीं है ऐसा, लेकिन जो स्थिति बन रही है लग रहा है उसी किस्म का कोई इलाज इस देश में हो।
आप तो गुजरात से आए, मैंने सुना गुजरात मॉडल में किसी को बोलने की छूट नहीं है।
बोलने की हिम्मत नहीं है तो छूट का सवाल क्या है? हिम्मत हमारे जैसे आदमी होगा। पूछिए कौन से सवाल का जवाब देना है आपको?
गुजरात में तो कोई धरना प्रदर्शन, कोई आंदोलन नहीं है।
है आपके शेड्यूल कास्ट के लोग जो खुलेआम धरना प्रदर्शन किया है, उसमें मेवाणी को अरेस्ट भी किया गया, मेवाणी को भी एक धारा लगा करके आसाम के जेल भेज दिया गया। करती है वहाँ की सरकार भी, जातिवाद के हिसाब से तो नहीं, लेकिन वो पार्टी के आधार पर जरूर वो सजा देती है। उनका ये है धमकाओ ताकि वो BJP छोड़ करके ये ना जाएं। एक जो बाहर है, जैसे आपने दो नेता देखा, यंग राजपूत एक था और एक जो ठाकुर था जिसको आप कल्पेश आए, क्या नाम था, अल्पेश ठाकुर, वो, और एक पटेल, अभी हार्दिक पटेल, ये सब बड़े जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के कहते रहे।
अल्पेश ठाकुर।
नतीजा क्या हुआ? डर के मारे ज्वाइन कर लिया BJP.
दोनों डर के मारे ज्वाइन किया है।
बिल्कुल डर के मारे ज्वाइन किया है।
सोचिए, दिलीप मंडल को एक तिवारी जी नाम के वकील ने अटॉर्नी जनरल को चिट्ठी लिखी कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट चलाया जाए। खैर अटॉर्नी जनरल ने मना कर दिया है। तो क्या लग रहा है आपको, अब S C S T O B C minority को इस देश में बात करने का अधिकार नहीं है, और क्या उनको अब कोर्ट के जरिए विक्टिमाइज किया जा रहा है? कुछ मामले तो ऐसे सामने आ रहे हैं, लेकिन उस पर चारों तरफ चुप्पी है। उसमें खासकर रतनलाल जी हैं, उसमें जिग्नेश है, उसमें जुबैर जुबैर हैं, कन्नन हैं, तमाम S C S T O B C minority के तेलतुम्बरे हैं, ऐसे लोग हैं जिनको जेलों में बंद करके रखा गया है। और अब आम लोगों की, खासकर एक बड़ा सेक्शन है इस देश की आबादी का, जिसकी आबादी लगभग 80 परसेंट से ज़्यादा है, 90 परसेंट, उसको लगता है कि MEDIA हो, जुडिशियरी हो, ब्यूरोक्रेसी हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी हो या बिजनेस हो, वहाँ सबसे ज़्यादा जातिवाद है, क्योंकि वहाँ इन तमाम कम्युनिटी के लोगों की भागीदारी नहीं है। संविधान में इसी के लिए प्रावधान किया गया था रिजर्वेशन का, भागीदारी का, उसको भी इंप्लीमेंट नहीं किया जा रहा है। जैसे जैसे सोशल MEDIA का दौर आया है, जैसे जैसे लोग स्कूल कॉलेज पहुंच रहे हैं, वो अपने पॉलिटिकल असर्शन, सोशल असर्शन के जरिए इस बात को पुख्ता तरीके से रख रहे हैं कि भारत में तमाम संसाधनों पर, तमाम संस्थाओं पर क्या जाति विशेष और धर्म विशेष के लोगों का कब्जा है, और उससे उन संस्थाओं का फैसला प्रभावित होता है।
अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया बहुत अहम है। कैमरा पर्सन आशीष के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, National Dastak, दिल्ली।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।